Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ प्याज का तीन तरह का सैलेड जो हमारे खाने का स्वाद दोगुना कर देगा। और इसे आप बिरयानी के साथ, चावल के साथ या लंच में, डिनर में किसी भी टाइम इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम green chutney banayenge. इसके लिए लेंगे एक मिक्सिंग जार और हम इसमें डाल देंगे मुट्ठी भर hara dhaniya. ये मैंने डंडियों के साथ लिया है। डंडियों में बहुत ज़्यादा फ्लेवर होता है तो इसीलिए डंडियाँ ना फेंकें इसकी। और थोड़े से डालेंगे पुदीने के पत्ते। इसके साथ जाएगी hari mirch, तीखी सी चटनी बनेगी हमारी। और थोड़ी सी कलियाँ लहसुन की ली है मैंने। मेरे पास छोटी कलियाँ हैं, आपकी बड़ी कलियाँ हैं तो आप तीन ले सकते हैं। और इसके साथ जाएगा दो चम्मच ये भुनी हुई चना दाल है। इससे हमारी चटनी जो है वो ठीक बनेगी, इसमें पानी पानी नहीं रहेगा हमारी चटनी में। इसी के साथ डालेंगे हम दो ice क्यूब्स। इससे हमारी चटनी का जो रंग है वो हरा बना रहेगा। आधा चम्मच chaat masala, थोड़ा सा kala namak और इन सबको हम एक साथ पीस लेंगे। तो ये देखिए हमारी चटनी बनकर बिल्कुल अच्छी तरह से रेडी हो गई है और रंग कितना अच्छा आया हमारी चटनी का। इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। और अब हम लेंगे प्याज। ये मैंने चार प्याज ली हैं और हम इनको इस तरह से गोल गोल टुकड़ों में इनके रिंग्स निकाल लेंगे प्याज के। ये बीच में से थोड़ा सा ख़राब है जो इसको हम निकाल देते हैं। पता ही नहीं चलता बीच में से कैसा प्याज निकल आता है। तो और इस तरह से हम थोड़ा सा प्रेस करते हुए इनके रिंग्स निकाल लेंगे सारे। आप चाहें तो लंबा लंबा भी काट सकते हैं, लेकिन गोल में थोड़ा सा लुक अच्छी आ जाती है। ये देखिए हमारे सारे रिंग्स बन गए। अब हम इन्हें एक ठंडे पानी में डालेंगे। तो ये मैंने बर्फ़ डालकर एक बाउल में ले लिया और उस पानी में हम इसमें डाल देंगे सारे प्याज को। इससे हमारे प्याज जो हैं थोड़े वॉश भी हो जाएंगे और थोड़ा सा इनमें जो प्याज का जो क्रंच होता है वो बना रहेगा हमारा काफ़ी देर तक। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। बिल्कुल अच्छी तरह से इसका पानी हम निचोड़ लेंगे। एकदम थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसे हम निकाल लेते हैं। कच्चा प्याज तो वैसे भी खाने के साथ खाया जाता है तो लेकिन अगर इस तरह से सैलेड बना हुआ मिल जाए तो खाने का तो स्वाद ही दोगुना हो जाता है। तो ये देखिए हमने सारे रिंग्स निकाल लिए। अब हम थोड़े थोड़े इसके तीन पार्ट करेंगे। तो पहले एक पोर्शन ले लेते हैं हम और इसमें डालेंगे हम बारीक कटी हुई hari mirch, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। हम तीखी वाली लाल मिर्च नहीं लेंगे क्योंकि हमने hari mirch डाली है तो कश्मीरी लाल मिर्च लेंगे, इससे कलर थोड़ा सा अच्छा आएगा हमारी प्याज के salad में। namak, chaat masala और सफ़ेद namak भी हम इसमें डालेंगे और एक nimbu का रस और ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा बिल्कुल बारीक कटा हुआ hara dhaniya। और इनको अच्छे से मिला देते हैं हम। बस हमारा प्याज का रेड वाला salad बनकर बिल्कुल रेडी है। अब हम दूसरा salad banayenge तो उसके लिए दूसरा पोर्शन लेते हैं हम प्याज का। इसमें डालेंगे हम हरी चटनी और इसे अच्छी तरह से हम इसमें मिक्स कर देंगे क्योंकि हमने namak, chaat masala वगैरह सब चटनी में डाला हुआ है तो कुछ एक्स्ट्रा डालने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा डालेंगे, हल्का सा chaat masala बस, और मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए हमारा ग्रीन वाला हरी चटनी का प्याज salad तैयार है। अब हम लास्ट banayenge। तो ये प्याज हमने सारे इसमें डाल लिए। इसमें डालेंगे हम हरी चटनी जो हमने बना के रखी थी वो। इसके साथ डालेंगे हम दो चम्मच dahi, जितनी आपको ज़रूरत हो उतना इसमें डाल लें। और इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा chaat masala और थोड़ा सा kala namak, क्योंकि जो हमने dahi डाला है उसके लिए हमें चाहिए थोड़ा थोड़ा सा, क्योंकि चटनी में तो ऑलरेडी मसाले हैं सारे। और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो ये लीजिए हमारे dahi वाली हरी चटनी की प्याज भी रेडी हो गई। ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है। तो फ्रेंड्स ये लीजिए हमारे प्याज के तीन salad बनकर बिल्कुल रेडी है। सो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching, bye and take care.